hello dosto, स्वागत है आज आपका हमारी इस नई वीडियो में। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आजकल आप अपने गांव में, आसपास शहरों में या अपने घर में या आसपास पड़ोस में देख रहे होंगे कि एक बीमारी बहुत ही सामान्य कॉमन चल रही है। यह कोरोना की तरह अपना पैर प्रसार रही है। जैसा कि कोई व्यक्ति देखिए, आप रात को सोते हैं और सुबह उठते हैं तो देखते हैं कि उनकी आंखें पूरी चिपचिपी हो गई हैं, आंखों से पानी आने लगा है, आंखें खुल नहीं रही, आंखों में बहुत ज़्यादा जलन हो रही है, आंखें गुलाबी हो गई हैं, पिंक कलर की हो गई हैं या रेडियस हो गई हैं। तो लोग डर जाते हैं कि ये क्या हुआ, हम तो शाम को पूरी अच्छी तरह सोए थे, हम सब कुछ फिट थे हम, तो ये सुबह हमको क्या हो गया है। तो आज हम आप लोगों को इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे। देखिए, इस बीमारी का नाम होता है conjunctivitis. यह एक प्रकार की आँखों का इन्फेक्शन होता है जो कि वायरल, बैक्टीरियल और एलर्जी के कारण हो सकता है। जैसा कि कोई व्यक्ति एलर्जी, धूल की एलर्जी हो जाती है या किसी वो ऐसी जगह काम करते हैं या किसी इंडस्ट्री में या ऐसी धूल वाली जगहों पे या जहाँ जानवर रहते हैं वहाँ साफ़ सफाई करते हैं, इस कारण भी हो सकता है। बैक्टीरिया के कारण भी हो सकता है, किसी वायरस के कारण हो सकता है, स्टेफाइलोकोकल, क्लेमाइडोमोनास, किसी भी बैक्टीरिया या वायरल के कारण यह बीमारी हो सकती है। अभी तक यह देखा गया है कि यह बैक्टीरियल, एलर्जी और वायरस के कारण यह बीमारी बहुत तेज़ी से फैल रही है। यह एक कोरोना वायरस की तरह ही अपना पैर प्रसार रही है समाज में। तो आज हम आप लोगों को इस conjunctivitis बीमारी के बारे में पूरी जानकारी देंगे कि इसका इलाज आपको कैसे करना है। और आप यह तो जान ही चुके हैं कि यह वायरस, बैक्टीरिया और एलर्जी के कारण फैल रही है। तो चलिए अब हम आपको बता देते हैं कि सर्वप्रथम आपको सावधानी क्या बरतनी है। देखिए, अगर आपके घर में किसी को यह बीमारी हो जाती है तो सर्वप्रथम उनको एक अलग से कमरा दे दीजिए और वो सन ग्लासेस का उपयोग करें, धूप वाले चश्मे का उपयोग करें और या तो बाहर निकलें तो धूप वाले चश्मों का, या घर में रहें या कहीं भी जाएं तो वो डार्क ग्लासेस का उपयोग करें, जैसे कि काले चश्मे हों, हरे चश्मे हों, और आपस में दूरियां बना के रखें, क्योंकि अगर किसी एडल्ट पर्सन को घर में है तो बच्चों को हो सकती है या बच्चों को है तो एडल्ट पर्सन को हो सकती है। यह बीमारी ऐसा कुछ नहीं कि एडल्ट में हो या बच्चों में हो, यह दोनों में कॉमन रूप से चल रही है। तो यह रही कि आपको सावधानी इस तरह बरतनी है, साफ सफाई रखनी है। और अब बात रही कि इसमें आपको दवा कौन सी लेनी है, तो इसमें डरने की कोई बात नहीं। सर्वप्रथम आपको antibiotic tablet का सिलेक्शन करना है। सर्वप्रथम आप ले लीजिए सिप्रोफ्लॉक्सासिन 500 मिलीग्राम में, और अगर आंखों में दर्द और सूजन बहुत ज़्यादा है तो आप एसिक्लोफिनैक पैरासीटामॉल और आइबुप्रोफेन पैरासीटामॉल में से कोई एक का सिलेक्शन कर लीजिए। तो आपको यह टेबलेट दिन में दो या तीन बार खानी है। अगर दिक्कत थोड़ा कम है तो दो बार खाइए और अगर दिक्कत ज़्यादा है तो तीन बार खाइए। तो यह रही कि सर्वप्रथम आपको टेबलेट्स लेना है और उसके बाद आपको आई ड्रॉप्स का सिलेक्शन करना है।
आप चाहे ओफ्लक्सासिन प्लस डेक्सामेथासोन का ले लीजिए, जैसा कि फेस्टिव डी ड्रॉप आता है, या आप जेंटामाइसिन ले लीजिए, या सिप्रोफ्लॉक्सासिन का ड्रॉप्स ले लीजिए। इन दोनों में से कोई एक ड्रॉप का सिलेक्शन कर लीजिए और आपको यह ड्रॉप दिन में चार से पाँच बार दो दो घंटे के अंतर में डालना है। और अगर इसके बावजूद भी थोड़ी बहुत आपको दिक्कत रहती है तो फिर आप आई ऑइंटमेंट्स का सिलेक्शन कर लीजिए, जैसा कि क्लोरोफेनिकॉल का आई ऑइंटमेंट आता है जो कि बेस्ट माना जाता है, तो आप आई ऑइंटमेंट्स का सिलेक्शन कर लीजिए। तो जैसा कि हमने आपको बताया कि यह किस कारणों से होती है, इससे आपको सावधानी कैसे बरतना है, इसमें क्या दवा लेना है, डरने की बिल्कुल बात नहीं। आपको यह दवा सिर्फ पाँच से सात दिन ले लेना है तो आपको पूरी तरह आराम मिल जाएगा। तो जैसा कि हमने आपको बताया कि यह बीमारी किस प्रकार तेज़ी से फैल रही है और आपको क्या दवा लेना है, क्या सावधानियां बरतनी हैं, तो यह रही इसके बारे में पूरी जानकारी। तो हमें उम्मीद है कि आज आपको conjunctivitis के बारे में पूरी जानकारी मिल गई होगी। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिए। Thank you.